तो भाई लोग जो आईपीएल 2023 का match नंबर 26 है ना, इस match में Rajasthan Royals के सामने होगा Lucknow Super Giants. अगर हम यहाँ पे Lucknow Super Giants की बात करें तो पिछला match ना अपने ही घर में हार गया, किससे? पंजाब किंग्स से हार गया। और अपने घर में हारने के बाद पहुंचे कहाँ पे? राजाओं के घर, यानी Rajasthan Royals के घर में, जो कि लगातार मैचेस जीत कर आ रही है। पिछला match तो गुजरात टाइटंस के घर में जाके हरा कर आए। तो मतलब जहां राजस्थान का जो हौसला है ना वो बढ़ा हुआ है, वहीं दोस्तों बात करें Lucknow Super Giants की तो जो इनका हौसला है ना थोड़ा सा टूटा हुआ है, क्योंकि अपने घर में मैचेस हारना बहुत ही ज़्यादा रुलाता है। वैसे अगर हम बात करें पिछले सीजन जो इनके बीच में दो match खेले गए थे, कितने match खेले गए थे? दो match खेले गए थे। और पता है दोनों match में क्या हुआ था? Rajasthan Royals की टीम ने Lucknow Super Giants को मुस्कुराने ना दिया था, बोला था भैया तुम्हारी बस की बात ना है, हमारे सामने मुस्कुराना आए बड़ा मुस्कुराने वाले, लखनऊ जीत गए मुस्कुराओ ऐसे करके। तो मतलब पिछले सीजन राजस्थान ने Lucknow Super Giants को एक तरफा धोया था, बोला था तुम्हारी बस की बात ना है, हमको match वैच हराना। तो क्या फिर से Rajasthan Royals की टीम करेगी मैदान फतेह, Lucknow Super Giants को बोलेगी ना ना तुम मुस्कुराओ ना, तुम match हार गए हो, या फिर Lucknow Super Giants बोलेगा भाई सब तुम्हारा बहुत हो गया, इस बार ही हम करेंगे पलटवार, लेंगे पिछली सभी हारों का बदला, और लखनऊ वालों को बोलेंगे मुस्कुराइए लखनऊ match जीत चुका है। तो आप भी तो यही जानना चाहते होंगे ना ये जो match होगा कौन सी टीम कर सकती है अपने नाम। अगर आप जानना चाहते हैं तो ये जो वीडियो है वो आपके लिए है। बस करना क्या है, आपको पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए देखनी है। इसके अलावा ना आप मेरे Telegram पर भी इस आईपीएल की सभी मैचों की prediction जान सकते हैं। जबरदस्त वाली prediction मिल रही है मेरे Telegram पर। कैसे जबरदस्त वाली prediction मिल रही है? जैसे गुजरात और राजस्थान के बीच में match था तो जब शुरू में दो तीन विकेट चार विकेट जल्दी चले जाते तो सब कहते हैं कि गुजरात match को लेके गया, लेकिन आपका भाई Telegram पर अपडेट देता ना जी ना ये match राजस्थान जीत सकता है, रिजल्ट आपके सामने है। गुजरात और केकेआर वाले match में जब राशिद खान ने हैट्रिक ली थी तब भी लोगों ने यही कहा था गुजरात match लेके गया, लेकिन आपके भाई ने Telegram पर बोला रिंकू सिंह उमेश यादव के साथ match खत्म करेंगे, रिजल्ट आपके सामने है। आरसीबी वर्सेस लखनऊ के बीच में जब शुरू में तीन चार विकेट गिर गए थे लखनऊ के, तो सब लोगों ने बोला कि आरसीबी ये match लेके गया, लेकिन आपका भाई अपडेट करता है ये जो match है ना मार्कस स्टोइनिस और निकोलस पूरन दोनों खत्म करेंगे, रिजल्ट आपके सामने है। ऐसी जबरदस्त मैचों की अपडेट कहां पे मिलती है? मेरे Telegram पर। इसलिए जिन लोगों ने ज्वाइन किया मेरा Telegram काफी फायदे में, तो आप पीछे क्यों हो? आपको सभी मैचों में फायदे में नहीं रहना, रहना है तो जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिया गया, इसलिए इधर उधर और किसे ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में या जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट होगा वहां पे जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग ये जो match है ना सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर में खेला जाएगा। इससे पहले यहाँ के मैदान पे आईपीएल के सैंतालीस match खेले गए, जिसमें से पंद्रह match में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, थर्टी मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब यहाँ के मैदान पे ज्यादा मैचों में क्या होता है टारगेट चेज होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 174, 174 रन। टारगेट चेज की बात करें 166, 166 के नीचे स्कोर बनेगा। 10 match में से 8 match में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 182, 182 प्लस स्कोर बनेगा। 10 match में से 8 match में टारगेट डिफेंड हो सकता है। एक से एक के बीच में स्कोर होगा।
आप समझ जाना अभी जो मामला है ना ये बराबरी का चीज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग 2019 के बाद यहाँ पे आईपीएल match खेला जाएगा 3-4 सालों के बाद। पहले जो यहाँ का सरफेस हुआ करता था ना वो हार्ड होता था, तेज गेंदबाजों को ज़्यादा विकेट मिलते थे, स्पिनर्स को थोड़ा सा कम मिलता था। क्यों? क्योंकि शुरू के 3-4 ओवर जो बॉल होती है ना काफ़ी ज़्यादा स्विंग करती है, बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ की जो कंडीशन है ना वो बैटिंग कंडीशन है, मतलब बैटिंग कंडीशन है। शुरू का जब स्विंग खत्म हो जाता है, न्यू बॉल की शाइनिंग खत्म हो जाती है, तो जो बॉल होता है ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से भी आता है। इसलिए यहाँ पे जो आज का match है ना ये थोड़ा सा आपको मीडियम स्कोरिंग या फिर हाई स्कोरिंग match देखने को मिल सकता है। पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 47 से 52 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 165 से 180 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पर दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो Rajasthan Royals ने अपने घर में सैंतालीस match खेला, जिसमें से 32 match जीते, 15 match हारे। यानी राजस्थान अपने घर में जबरदस्त परफॉर्मेंस करता, कोई भी टीम आती है जल्दी से इनको match वैच जीतने नहीं देती। Lucknow Super Giants की बात करें तो आप सबको पता है पहली बार यहाँ पे match खेलेंगे, तो देखते हैं लखनऊ वाले क्या कर पाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Rajasthan Royals की। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो मे बी एक आध चेंज हो सकता है। जैसन होल्डर या ओबेड मोकोए को मौका मिल सकता है किसके, एडम जंपा की जगह पे, या फिर ना भी करे आ, क्या पता सेम Playing 11 के साथ उतरे, लेकिन अगर करना होगा तो यही मतलब एडम जंपा की जगह पे जैसन होल्डर या फिर ओबेड मोकोए। अगर हम यहाँ पे बात करें बल्लेबाजी की, जो राजस्थान की बल्लेबाजी है ना भाई साहब वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की चले, क्योंकि यशस्वी जायसवाल, जोस बटलर एक आता दो match में छोड़ के सभी मैचों में ताबड़तोड़ शुरुआत करते हैं। जोस द बॉस तो लंबी पारी भी खेलते हैं। संजू सैमसन का भी एक आता दो match छोड़ के सभी मैचों में बहुत अच्छी बल्लेबाजी करी है। और देवदत्त पडिक्कल जब जब मौके मिले ठीक ठाक बल्लेबाजी करी। हाँ, रियान पराग को जो बीच में घुसाते हैं ना, ये मतलब ये लौंडा अभी तक अच्छी परफॉर्मेंस ना कर पाया। बाकी सिमरन हेटमायर जिस तरह से फिनिश करते थे ना, कमाल का ही फिनिश कहेंगे, लेकिन पहले अकेले पड़ जाते थे। अभी ध्रुव जुरेल आ गए, भैया हम तो भी है ना, हमें भी जोड़ लो, हम भी साथ देंगे सिमरन हेटमायर आपका, तो ये भी फिनिश कर रहे हैं। और जरूरत पड़ने पर रविचंद्रन अश्विन आते, कहते हैं हमें कम समझाए क्या, थोड़ी मोड़ी बल्लेबाजी तो हम भी कर लेते हैं। तो मतलब इनकी बल्लेबाजी में कोई ना कोई एक प्लेयर पैदा ही हो जाता है हर match में, जो match उड़ाकर लेके जाता है राजस्थान के लिए, तो ये बहुत अच्छी बात है। बाकी गेंदबाजी की बात करें तो ट्रेंट बोल्ट का अभी वही जलवा चल रहा है, पहली बॉल पे विकेट निकालना, यूजी चहल लगातार सभी मैचों में विकेट निकाले जा रहे हैं। हाँ, रविचंद्रन अश्विन थोड़ा सा किफायती होते हैं, लेकिन थोड़ा सा विकेट कम मिल रहा है। एडम जंपा भी ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं। संदीप शर्मा ने जिस तरह से अपना जादू दिखाया है ना कि भैया अभी भी अपने अंदर दम है, संदीप के अंदर दम है, विकेट भी निकालेंगे, किफ़ायती भी रहेंगे। और जैसन होल्डर भी जब खेल रहे थे तो ठीक ठाक ही गेंदबाजी कर रहे थे। अगर हम यहाँ पे राजस्थान की गेंदबाजी की बात करें तो बढ़िया चल रही है, बल्लेबाजी की बात करें बढ़िया चल रही है। लखनऊ सुपर जायंट्स की बात करें तो मे भी इनके खेमे में एक चेंज तो होना चाहिए, आ, मुझे ऐसा लगता होना चाहिए, मैं भी करेंगे भी। क्या काइल मेयर्स की जगह पे क्विंटन डिकॉक खेलते नजर आ सकते हैं? थोड़ा सा ये मुश्किल है, लेकिन मुझे लगता है ये चेंज हो सकता है। अगर हम यहाँ पे बात करें Lucknow Super Giants की जो बल्लेबाजी है ना, के एल राहुल का बल्ला थोड़ा सा अभी चल रहा है, काइल मेयर्स का वही है, एक match हटा दो जिसमें बड़ी पारी आई थी, नहीं तो ये पंद्रह बीस पच्चीस रन की पारी खेलते हैं, लेकिन लंबी पारी ना खेल पाते।
अगर क्विंटन डिकॉक खेलेंगे तो इस प्रॉब्लम से सोल्यूशन मिल सकता है, क्योंकि क्विंटन डिकॉक जब चलते हैं ना तो लंबी पारी खेल के जाते हैं। दीपक हुडा की बात करें तो अभी तक बुझे बुझे से दीपक नजर आए हैं। कुणाल पांड्या की बात करें, हाँ ठीक ठाक बल्लेबाजी करी है जिस तरह से ऑलराउंडर्स हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा जबरदस्त खतरनाक नहीं कह सकते। लेकिन मार्कस स्टोनिस और निकोलस पूरन ये दोनों काफ़ी अच्छी तरीके से फिनिश कर रहे हैं, लगातार सभी मैचों में रन भी बना रहे हैं। लेकिन आयुष बदोनी की बात करें, पहले match को हटा दिया जाए तो इतना रंग में ना दिखे, तो एक हिसाब से ना जो लखनऊ की बल्लेबाजी है ना वो आधी अधूरी सी नजर आ रही है। यही है ना कि कुछ बल्लेबाज बढ़िया कर रहे हैं, कुछ बल्लेबाज बढ़िया नहीं कर पा रहे। बाकी गेंदबाजों की बात करें तो जो इनकी तेज गेंदबाजी है आवेश खान और मार्क वुड, मार्क वुड तो लगातार सभी मैचों में विकेट निकाल रहे हैं और दोस्तों थोड़ा रन इनको कभी कभी पड़ जाता है, लेकिन विकेट निकालते हैं और जबरदस्त गेंदबाजी करते हैं। आवेश खान का भी ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन जो तीसरा तेज गेंदबाज है कभी जयदेव उनादकट को खिलाते हैं, पिछले match में युद्धवीर सिंह को खिलाया, लेकिन जो भी आ रहा है अभी उतनी अच्छी इंपैक्ट गेंदबाजी ना कर पा। लेकिन जो इनकी स्पिन गेंदबाजी है रवि बिश्नोई बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त कमाल की गेंदबाजी करते। पिछले match में तो राहुल तो शायद पागल हो गए थे, पूरा चार ओवर करवाए नहीं, मतलब ऐसे टाइम पे गेंदबाजी करवाई कि मतलब चार ओवर कर ना सके कौन, रवि बिश्नोई। कुणाल पांड्या भी ठीक ठाक गेंदबाजी कर जा रहे हैं। अमित मिश्रा जी, मिश्रा जी को जब जब मौका मिलता है वो कहते हैं कि मिश्रा जी के अंदर टैलेंट है, फायदा उठाते रहो। बाकी कृष्णप्पा गौतम ने भी ठीक ठाक ही गेंदबाजी करी है। तो अगर हम यहाँ पे देखें स्पिन गेंदबाजी बढ़िया है, तेज गेंदबाजी बढ़िया चल रही, बस तेज गेंदबाज में थोड़ा सा एक गेंदबाज अच्छी नहीं कर पा रहा है क्या गेंदबाजी। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स match के बिहाफ पे कंपैरिजन करें तो Rajasthan Royals ने अपने लास्ट के सिक्स match में चार match जीता, दो match हारे, मतलब राजस्थान बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 194, एक सौ चौरानबे का, जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 8.00, ये भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। वहीं दोस्तों Lucknow Super Giants की बात करें तो अपने लास्ट के सिक्स match में तीन match जीता, तीन match हार गए, मतलब एक जीत रहे हैं एक हार रहे हैं। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन नाइन्टी टू, एक सौ बानबे रनों का, जो कि काफ़ी ज़्यादा जबरदस्त होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 8.68, 8.68 जो गेंदबाजी एवरेज होता है ना ये थोड़ा सा महंगा होता है। तो अगर हम यहाँ पे रिजल्ट की बात करें बिल्कुल इन्ना सा जो राजस्थान है वो लखनऊ से बेहतर नजर आ रहा है। लेकिन बल्लेबाजी एवरेज की बात करें यहाँ पे भाई साहब जो मामला है ना वो बिल्कुल बराबरी का है। लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें यहाँ पे जो राजस्थान की टीम है वो लखनऊ सुपर जायंट्स से बेहतर नजर आ रही। तो भाई लोग इस match की जो आईपीएल 2023 का match नंबर 26 26 है, इसकी तो हमने सारी एनालिसिस कर डाले। चलो अभी वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, ये जो match है कौन सी टीम कर सकती है अपने नाम। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्योंकि मैं आपके लिए काफी ज्यादा मेहनत करता हूँ और आपको ये भी पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ही ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी ना, कोई भी ना आएगा। और करना क्या भाई सब कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो आप कर सकते हैं ना। और भाई लोग अगर आपको इस match की बिल्कुल सटीक जानकारी चाहिए, इस match की क्या आईपीएल के किसी भी match की, कि जैसे कौन सी टीम match अपने नाम पे कर सकती है, सिक्का किसके पक्ष में गिर सकता है, आज के match में कितना स्कोर बनेगा पाँच दस पंद्रह ओवर में, तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है the sport Prince consultancy, इस ऐप पे ना आप ये सारी जानकारी ले सकते हैं। और दोस्तों इनको ना व्हाट्सअप करके भी ये सारी चीज़ें पूछ सकते हैं, आपको व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है तो है ना आसान। जब इतनी आसान चीज़ है तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाएं, ऐप को डाउनलोड करें और आज से ही स्टार्ट हो जाए।
तो भाई लोग अगर हम यहाँ पे सारी एनालिसिस करने के बाद थोड़ा सा बात करें तो राजस्थान बिल्कुल थोड़ा सा मुझे लखनऊ से बेहतर नजर आ रही है। दूसरी चीज राजस्थान का होम कंडीशन है तो इसका एडवांटेज तो राजस्थान को जाएगा। तो इस हिसाब से देखें तो मुझे ये जो match है ना वो सिक्सटी एंड फोर्टी का लग रहा है, sixty Rajasthan Royals and forty Lucknow Super Giants. तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे जो थोड़ी सी मजबूत टीम नजर आ रही है राजस्थान रॉयल्स उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है ये जो match है ना लखनऊ सुपर जायंट्स अपने नाम पे कर सकता है। देखो इसमें थोड़ा सा रिस्क है, अगर आप ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये जो match है लखनऊ सुपर जायंट्स अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया ना वो बहुत ही फायदे में, कैसे फायदे में मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे गुजरात और राजस्थान के बीच में जब match था, जब चार विकेट जल्दी जल्दी निपट गए थे राजस्थान के, सबने बोला कि जो match है ना जीटी लेके जाएगा, लेकिन आपके भाई ने Telegram पे अपडेट दिया ना जी ये match राजस्थान जीतेगा, रिजल्ट आपके सामने है। वैसे गुजरात और केकेआर के match में जब राशिद खान हैट्रिक लेते ना तब भी इस लोगों ने बोला कि गुजरात तो match लेके गया, लेकिन आपके भाई ने बोला ना जी ना, ये जो match है ना रिंकू सिंह उमेश यादव के साथ खत्म करके जाएंगे, रिजल्ट आपके सामने है। वैसे ही आरसीबी वर्सेस जब लखनऊ का match था, जब लखनऊ के शुरू में तीन चार विकेट गिर गए थे तब भी लोगों ने बोला कि आरसीबी तो match लेके जाएगा, लेकिन आपके भाई ने बोला ना जी यहाँ से मार्कस स्टोनिस और निकोलस पूरन की बढ़िया पारी आएगी, match उड़ा के ले जाएंगे। तो ऐसी जबरदस्त अपडेट मिलती है कहाँ पर, मेरे Telegram पर। तो जो लोग ज्वाइन किए काफ़ी फायदे में है। तो भैया आप पीछे क्यों, आपको फायदे में नहीं रहना, रहना है तो अभी जाओ डिस्क्रिप्शन में या जो कमेंट बॉक्स का पहला कमेंट मिलेगा वहाँ पर Telegram की लिंक मिलेगी, बस वहीं से ज्वाइन करें। क्यों ज्वाइन करना है, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लेंगे, इसलिए इधर उधर और किसी ज्वाइन नहीं करना। जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी या जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट मिलेगा, बस वहीं से मेरा Telegram ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही, अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर दो, आज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले match की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.